पिछले अध्याय में हमने देखा कि ज़ो ने शान को फ़ोन करने की कोशिश की, लेकिन शान ने कभी फ़ोन नहीं उठाया और न ही उसे अपने संपर्क सूची में जोड़ा क्योंकि वह डर गया था। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही बताएँ कि आपको कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में। चलिए शुरू करते हैं। शेन स्कूल की कैंटीन में था। उसने दूध और कुछ बन मंगाए और सोचने लगा, क्या अगर जिया जुओ वास्तव में एक पागल है? क्या मुझे वास्तव में उससे सारे संबंध तोड़ लेने चाहिए? शायद मुझे उसे डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। वह अपने फोन की तरफ देखने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। शेन अपनी सोच में इतना खो गया था कि उसे नहीं पता चला कि कौन पीछे से आया, इसलिए वह डर गया। एक अन्य स्कूल के साथी ने पूछा, क्या तुमने अपना नाश्ता कर लिया है? दूसरी ओर ज़ो अपने कमरे में अपनी शर्ट्स को तह कर रहा था और सोच रहा था, शायद शेन व्यस्त है और अपने फोन को चेक नहीं कर रहा है। मुझे सोमवार को स्कूल में उससे मिलने का मौका मिलेगा। दो दिन बाद ज़ो ने सोचा, मुझे अब तक शेन ने अपने दोस्तों में नहीं जोड़ा और मैंने शेन को अभी तक नहीं पाया। तीन दिन बाद एक और दिन बीत गया और ज़ो ने शेन को नहीं देखा और वह उदास महसूस करने लगा। चार दिन बाद ज़ो का एक दोस्त आया और उसने पूछा, क्या तुम ठीक हो ज़ो? तुम अकेले क्यों बैठे हो और गोल गोल क्यों बना रहे हो? कक्षा का समय हो गया है, चलो चलते हैं। ज़ो स्कूल में गया और पता चला कि Drama क्लब के लोग कह रहे थे कि शेन पिछले कुछ दिनों से गतिविधि कक्ष में नहीं आया है। मुझे उसकी कक्षा का समय भी नहीं पता है और मुझे नहीं पता कि उसकी कक्षाएं कब और कहाँ होती हैं। कक्षा में कुछ लड़कियां बात कर रही थीं। शाली, तुम्हारा ड्रेस बहुत अच्छा लग रहा है, यह तुम्हें कहाँ से मिला? तुम्हारा मेकअप भी बहुत अच्छा है, कृपया मुझे सिखाओ। शाली ने जवाब दिया, अभी नहीं, मुझे बाद में काम करना है। ज़ो ने देखा कि शाली कोई और नहीं बल्कि शेन है। ज़ो ने अपने दिल में सोचा, शेन महिलाओं के कपड़े क्यों पहन रहा है? क्या उसने अपनी रुचि सबके सामने उजागर कर दी है? जो शाली के पास गया, जो शेन था, और उसे नाम से पुकारा, हाय शेन। अचानक शेन ने आश्चर्य से अपना मुंह खोल लिया। इसी बीच ज़ो ने कहा, तुम इस ड्रेस में बहुत सुंदर लग रहे हो। अन्य लड़कियों ने, जो शेन को नहीं जानती थीं, बात करनी शुरू कर दी, यह कौन है?
यह शेन कौन है? अचानक शेन ने सोचा कि उसे क्या कहना चाहिए। वह यह नहीं कह सकता था कि वह शेन है और वह शाली के नाम से लड़की बनकर रह रहा है, इसलिए उसने एक कहानी बनाई, शेन मेरा जुड़वा भाई है, उसने मुझे मेरे भाई समझने की गलती कर दी। अन्य लड़कियों ने पूछना शुरू किया, ओह समझ गई, फिर उसने तुम्हें इस आउटफिट में सुंदर क्यों कहा? दूसरी ओर जुओ ने अपने दिल में सोचा, जुड़वा भाई और बहन। पर शेन ने कहा, वह बस इस आउटफिट की तारीफ कर रहा था। क्या सभी जुड़वा बच्चों का साइज एक जैसा होता है? लड़कियां फुसफुसाने लगीं, उसे अपने भाई के सभी साइज का पता है। शेन खड़ा हुआ और जाने लगा, वह बस एक ड्रेसमेकर है, वह मेरे भाई के साथ उसी क्लब में है, मुझे उससे कुछ कहना है। और उसने जुओ को अपनी कक्षा से बाहर खींच लिया। जब शेन और जुओ कक्षा से बाहर गए, शेन ने कहा, तुम जानते हो कि मैं नहीं चाहता कि दूसरों को पता चले कि मुझे महिलाओं के कपड़े पहनना पसंद है। क्या तुम बस यह नाटक नहीं कर सकते कि तुम मुझे नहीं जानते? जो ने कहा, मुझे माफ कर दो। फिर शेन ने कहा, मैंने चार दिन लगाए महिलाओं के कपड़े पहनने में अपनी बहन की कक्षा को कवर करने के लिए, और तुमने मुझे उसके दोस्तों के सामने उजागर कर दिया। तुम बहुत ही। शेन ने देखा कि जुओ की आंखों में आंसू थे। जुओ ने कहा, मुझे माफ कर दो। अचानक अन्य Drama क्लब के लोग आने लगे। जुओ ने शेन को गले लगाया और कहा, फूली भी तुम्हें पहचान सकती है, उसे तुम्हारा चेहरा देखने मत देना। गले लगाते हुए जुओ ने कहा, मैंने तुम्हें इन दिनों नहीं देखा और तुमने मुझे क्यों क्यों पर नहीं जोड़ा, इसलिए मैंने सोचा कि तुम अब मेरे लोलिता कपड़े नहीं पहनना चाहते, इसलिए जब मैंने तुम्हें महिलाओं के कपड़े पहने देखा तो मैं बहुत उत्साहित हो गया। दूसरी ओर गुजरती लड़कियों ने पूछा, क्या वह जुओ है? किसी को गले लगा रहा है? जुओ ने कहा, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें उजागर करने का इरादा नहीं था और मैंने तुम्हें गुस्सा दिलाने का इरादा नहीं किया। जब मैंने तुम्हें पहले महिलाओं के कपड़े पहनने के लिए कहा था, मेरे साथ संबंध मत तोड़ो कृपया। शेन ने सोचा, हाँ हाँ, संबंध तोड़ना केवल बच्चे ऐसे शब्द इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और कहा, मुझे माफ कर दो, मैं कपड़े चुनने और मेकअप सीखने में व्यस्त था कि मैं तुम्हें दोस्त के रूप में जोड़ना भूल गया। जुओ ने पूछा, क्या तुम नाराज नहीं हो? शेन ने कहा, मैं थोड़ी आक्रामक था अभी, इसलिए इसे दिल पर मत लेना। दोस्त बनाने के बारे में क्या? मैं अभी जोड़ता हूँ। एक सेकंड रुको, मुझे तुमसे कुछ पूछना है। दूसरी ओर महिला Drama लीडर इन दोनों लड़कों को झांक रही थी, वह जुओ के साथ क्यों है?
और वह महिलाओं के कपड़े क्यों पहने हुए है? उसने पहले कहा था कि वह महिलाओं के कपड़े नहीं पहनेगा या महिला भूमिकाएं नहीं निभाएगा। अब वह मना नहीं कर सकता, है ना? खैर, चूंकि उसका जुओ के साथ अच्छा रिश्ता है, उसे पुरुष लीड की भूमिका निभाने देना बेहतर होगा।